नो फालतू बकवास, ओनली काम की बात की वीडियो में आप सभी का स्वागत है। UPTET से संबंधित प्रमुख अधिनियम जो कि आपको एक मार्क्स तो पक्का दिलाएगा, इसलिए वीडियो को स्किप करने की गलती बिल्कुल भी ना करें। आइए जानते हैं पर्यावरण एवं वन संरक्षण से संबंधित प्रमुख अधिनियम के बारे में। भारतीय वन अधिनियम 1927। डियर फ्रेंड्स, यदि आप UPTET aspirants हैं तो आपके लिए इतना जानना सफिशिएंट है कि भारतीय वन अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया। तो आप बस इतना याद रखें कि भारतीय वन अधिनियम 1927 को लागू किया गया है। फिर भी इसके उद्देश्य देख लेते हैं। इसके उद्देश्य हैं वनोत्पादन की आवाजाही को नियंत्रित करना, उस पर शुल्क लगाना था। इस अधिनियम में वन अपराध क्या है, किसी आरक्षित वन के अंदर कौन से कार्य निषिद्ध हैं और अधिनियम के प्रावधानों के उल्लंघन पर दंडनीय है। जल प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण 1974। इसका उद्देश्य है कि जल की मात्रा एवं गुणवत्ता की गंभीर समस्याओं का निवारण करना, जल की स्वास्थ्य गुणवत्ता को बनाए रखना अथवा उसे पुनः स्थापित करना। जल प्रदूषण के निवारण और नियंत्रण के उद्देश्य से केंद्रीय एवं राज्य बोर्डों का गठन कराना है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम 1972 यह जम्मू कश्मीर को छोड़कर भारत देश के सभी राज्यों में लागू किया गया है। इसका उद्देश्य है देश के वन्य जीवों को सुरक्षा प्रदान करना एवं अवैध शिकार, तस्करी और अवैध व्यापार को नियंत्रित करने के उद्देश्य से इस अधिनियम को लागू किया गया। इस अधिनियम में संशोधन किया गया 2002 में। इस प्रकार वन्यजीव संरक्षण अधिनियम 2002 बना। वायु प्रदूषण निरोध एवं नियंत्रण 1981। इस अधिनियम को 29 मार्च 1981 को पारित किया तथा 16 मई 1981 से लागू किया गया। पर्यावरण में निरंतर हो रहे वायु प्रदूषण तथा इसकी रोकथाम के लिए यह अधिनियम बनाया गया। इस अधिनियम में मुख्यतः मोटर गाड़ियों और अन्य कारखानों से निकलने वाले धुएं और गंदगी का स्तर निर्धारित करने तथा उसे नियंत्रित करने का प्रावधान है।
वन संरक्षण अधिनियम 1980। वन संरक्षण अधिनियम 1980, इसका उद्देश्य है इसने वनों की कटाई को सीमित करने, जैव विविधता के संरक्षण और वन्य जीवों को बचाने का लक्ष्य रखा। इसमें निर्धारित किया गया कि वनों क्षेत्रों में स्थायी कृषि वानिकी का अभ्यास करने के लिए केंद्रीय अनुमति आवश्यक है। पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986। गाइस, जैसे कि मैंने आपको बताया, यदि आप UPTET aspirants हैं तो आपके लिए इतना जानना सफिशिएंट है कि यह अधिनियम किस वर्ष लागू किया गया। तो आप बस इतना याद रखें कि पर्यावरण संरक्षण अधिनियम 1986 को लागू किया गया। इसका उद्देश्य है संयुक्त राष्ट्र द्वारा पर्यावरण संरक्षण की दिशा में किए गए प्रयासों को भारत में कानून बनाकर लागू करना।